थोड़ा से revise कर लेते हैं क्या क्या सीखा last video में हमने हमने थोड़ा charges के बारे में discussion होगा, charge होते हैं, किसकी वज़ा से होते हैं, electron पर कितना charge होता है, proton पर कितना charge होता है, क्या signs होते हैं, फिर हमने GLE यानि की gold leaf जो है, उसकी बात की, एक लेक्ट्रो सकोप की जिससे हम detect कर सकते है चार्ज किस तरह से करते हैं डाइग्राम बनाया समझा फिर बताया कि conductor और insulator में क्या फर्क है क्या basically फर्क है कैसे पता लगाते हैं कि कोई चीज conductor है या insulator है फिर हमने induction की बात की यानि कि charge कैसे कर सकते हैं किसी object को बिना touch किये यानि कि उसे contact ना हो फिर भी वो चार्ज हो जाए तो उस process को induction कहते हैं वो समझा हमने induction पित बॉल का एक experiment किया और बुक में विदिया था तो वो हर एक step समझा और उसके बाद तीन basic properties of charge हमने समझे ती क्या बता सकते हैं कौन बने है एकटम चे और ने प्रोटोन ने यनि कि हर एक चमें चार्ज diabetic अ काटा हो जन्य दा है कि आनुप और और ऊंगिठीव कहते देने हैं यह मतलब हर एक चीजर्च दा हईगा हूं देखो असी लेक्टरॉन्स पर्टोन नोहीं विएक हो महीं लाग ग्या हूं experimentally find किता गया कि same charges यड़े होंदे है वो एक को दूजे नो repel repel मतलब दूर करना दूर कर देने यानि कि for example एक electron है यहाँ पर तेक electron है क्योंकि electron दा charge की होंदा है minus 1.6 into 10 to the power minus 19 है यह दूनों same charges ने एक को दूजे नो push करनगे दूनों side यानि कि ये थे रहना नहीं चांदे ये चांदे जिनना दूर असी हो सकी है और ना हो जाइए ये थे positive proton रखे हैं उन्दा में इदी जगाता क्यों होना सी उन्हाने attract होना सी attract दी force है force थे ही ना दोना चीज़ फोर्स है attract भी है ये ये attract करेगी अगर opposite charges होनगे attract करेगी same charges होनगे तो repel करेंगे अच्छा हून वेक्खो ये थे कुछ force होईगी इना दे विच जिदे कारण एक दुझे नू दूर push करेंदी ये रिपेल कर रहे ने ये थे यासी imagine कर सकते हैं दो एक ट्रोन में थे रख दमा उनदे विच एक force होईगी ये force की करेगी दुनना नो दूर करेंदी कोशिश करेगी जिवे magnet से वेक्टिया है यासी same pole की कर देने दूर जेनो दूर जान दी कोशिश कर देने हुन विखो जे मैं इत्थे एक electron रुखा एक में एक case लिया है case 1 एक case 2 है जिड़े मैं हुन बना रहे है इत्थे में electron बढ़ा देना एक जिगा तीन electron करती charge किनना हो गया 3E इत्थे की हो गया minus 3E sorry और इत्थे की हो गया minus है सी सेम चार्ज ने इन इस case ते इस case की फर्क है सर इत्थे force ज्यादा होएगी common sense ठीक है न अस ज्यादा charge होएगा ज्यादा force होएगी एक होर case लो हुन मैं इदिनाल compare कर रहे है case पहला जड़ा हैगा ओधिनाल हुन इस electron में इत्थे रहा दना दूर हुन force की हो जाएगी काट हो जाएगी कि बद जाएगी तो इससे ही कह रहे हो जिट डिस्टेंस वदा रहे हैं डिस्टेंस बढ़ रहा है ते force काट रही है यह जड़ा case 3 है यानि कि असी केंदे प्रपोर्शनल है फोर्स चार्ज जानते डिपेंट करेगी चार्ज वद गए तो फोर्स ने भी वद जाना इजड़ा case 2 है यह ही कह रहे है हुन इत्थे की कह रहे है इत्थे की किता पहले इस डिस्टेंस ही गा फॉर एक्जांपल केस वान ते केस थी नूं कंबेर कर रहे ह होन कि यह डिस्टेंस वद गया पर सर्फ फोर्स ते कट गी इत्थे उल्टा रिलेशन हो गया इव डिरेक्ट लेशन की कह सकते हो हिंदी चेव या पंजाबी चैसे सिद्धा सिद्धा रिलेशन जो एक चीज वद दिया दूजी वद देगी चार्ज जीज वदन के त्थे इत्थे उल्टा हो रहा है रिलेशन इन्नों के अंदेने इंडिरेक्ट ली प्रपोर्शनल है चीज इंडिरेक्ट प्रपोर्शनल है यानि कि जो भी रिलेशन है वो उल्टा रिलेशन है इंडिरेक्ट रिलेशन है तो इस डिस्टेंस वदाओगे तो फोर्स वद गी नहीं घट जाएगी हुन इता साथी सिर्फ कॉमन सेंस है अगर इना दी जगा मैंगनेट्स भी होंदे तुसी यह नूँ पूरा कॉमन सेंस न लदा सकते हो कि इत्थे केड़ी केस जादा होएगा इत्थे मैं मैंगनेट जादा पावर नी करदा मां तुसी अपपे कहोगे फोर्स ब से गारा आमनल कुलम्स लाओ पर लेने फोर्स एक्स्पिरेंस बाइटू पॉइंट चार्जेज जो कुछ डिस्टेंस पर हैं एट सम डिस्टेंस इज फोर्स हगर है बीच में कोई फोर्स को नाम देरे एफ वो डिरेक्ली प्रपोर्शनल होती है उनना दे प्रोड़क्ट यानि कि दो चार्जेज जिनने भी हैगे उननों मल्टिप्लाई कर दो और एक और चीज़ कहन दी है इंडिरेक्ली प्रपोर्शनल होएगी उनना दे वेच जड़ा डिस्टेंस है थोड़ा ज़े फिगर बनाके समझ दिने अगर एक क्यूवन चार्ज होए एक क्यूटू च यहीं कि प्रड़क्टी प्रड़क्ट आफ q1 औ क्यू टू चार्ज वदाऊं के फोर्स भी वदेंगी यही थे सारिह कमन स्यंस हिगी केस चार्ज वदाऊं से साथि फोर्स भीषए दोजी चीज इन्डिरेक्ली प्रपोर्शनल है क्यो Monate हो सिद्ण सिदा सिदा ऊपर नहीं ह तो यानि कि ए डिस्टेंस अगर मैं वदा दमा ते आर दी वेली वड़ी हो जानी फोर्स कट जानी है ए बी ऐसी कॉमन सेंस ना लिए असरे सी ऐसी केस थ्रीच डिस्टेंस केस वांते केंपेर करो डिस्टेंस वदाया ते की हो गया फोर्स कट गी पर होन कूलम्स लॉक की कह रहे है एक्जेक्टली तो अनूँ एक्वेशन दे सामना समझा रहे है कि तुसी मेजर भी कर सकते हो तुसी उस फोर्स नूँ नाप भी सकते हो यह दे कारण जिटा इदा फुल फॉर्मूला है ओ आएगा क्योंकि यह प्रपोर्शनल प्रपोर्शनल्टी हटानी होवे ता एक कॉंस्टेंट सानू यूज करना बेंदा है तो यह थे देखो यह था सामना ही रहेगा क्योंकि प्रपोर्शनल्टी नदी डिरेक्ट है डिवाइड़ बाई आर स्क्वेर यह साथा कूलम्ला हो गया थीक है इनू असी अगर थियोर यह एक कॉंस्टेंन्ट है कूलम्स कॉंस्टेंट बहेंगे कॉंस्ट da sellore में कि बीच में और जो डिस्टे कितना सपरेटेंट है इंका बीसमें आर और यह क्या ढकली स्र्फ बाते में आर का स्कुएर होना जाहिए इसके हिसाब से इन डिरेक्टि प्र्रोशनल है फोश्य between two point charges is directly proportional to the product of the charges charges is directly proportional to the distance between them squared. यानि कि square होना चाहिए distance, simple r नहीं होगा, r squared होगा. तो यही equation ही हमें coulomb's law बता देती है, अगर आप इसको भी देखो, इस figure को, तो क्या है? देखो q1 यहाँ है, q2 यहाँ है, distance क्या है, r है, और इसका अगर आप स्क्वेर कर दें, तो बन गया है coulomb's law. और एक चीज़ और इसमें है क्या? k, यहाँ पर लिखे सकते हैं, k is constant of proportionality. इसको coulomb's constant भी बोलते है, coulomb's constant. और value क्या होती है, इस k कि कि किसी constant अगर बात कर रहे है कि कोई चीज़ constant है, और इसकी एक value constant रहेगी, fix रहेगी, वो value क्या है, जो fix रहती है, that is 8.99 into 10 raised to power 9, जिसको ज़्यादा तर around ले लिया जाता है, क्योंकि 8.99 है, 9 into 10 raised to power 9, क्योंकि याद भी रहता है, 9 into 10 raised to power 9, दोनों तरफ 9 होगा, और units क्या हो जाएंगे इसके, newton, meter square, coulomb, minus 2, यानि कि square, two coulomb होगा, वो नीचे आएगा, squared, मैंने ऊपर ले लिया है, ये unit कहां से निकाले, कुछ नहीं है, formula ही देखना था, अगर k को यहां रखता हू ये तो newton में होगा, force, तो newton वहाँ से आगया, r तो meter में है, तो meter square है, ये उस side जाके, simple multiplication हो जाएगा, meter square, ये ये भी coulomb में होता है unit, ये coulomb squared हो जाएगा, पर वहाँ जाके नीचे आजाएगा, तो हम बोलेंगे, coulomb minus, ये हो गया हमारा coulomb's law, एक और बात, यहां constant of proportionality को इस value को 1 by 4 by epsilon not करके भी लिखते हैं, और यहां पर epsilon not होता है, permittivity of space, अगले वीडियो पे इस पर epsilon not पे हम थोड़ी चर्चा करेंगे, और आगे coulomb's law के कुछ questions भी करेंगे, thank you.